हाई अब्रिवन मैं उस्तीश कुमार और स्वागत है फिर से अपने यूटूब चैनल आज का डेमो में आज हम आपके लिए डेमो करने वाले हैं ब्लू स्टार के डेट टन 3 स्टार फिक्स स्पीड एर कंडिशनर की जो की मेरे सामने हैं तो कैसे इसके अंदर फीचर मिलने वाले ब्लू स्टार ने जो भी आपके इसके अंदर नया दिया है हर एक चीज की हम बात करेंगे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें वीडियो को अगर थोड़ा सा बड़ा होता है और वहां पर आना जाना लगातार लगा रहता है या फिर अगर आप इसको एक शॉप में लगा रहे हैं दुकान पर लगा रहे हैं जहां पर कस्टमर्स का आना जाना काफी बार लगा रहता है तो वहां के लिए आपको एक फिक्स स्पीड AC ही खरीदना चाहिए, बजाए के एक inverter AC के, inverter AC आपको वहाँ लगाना चाहिए, जहाँ पे आपका एक बार AC ओन करने के बाद room या फिर जहाँ भी आपने लगाना वो close ही रहता है, वहाँ पे आना जाना कम बना रहता है, मतलब उसके इंदर temperature आपका maintain रहता है वहाँ पे inverter AC काम्याब है बट जहाँ पे cooling loss होता रहता है बार बार दरवाजे खुलते रहते हैं जहाँ temperature थोड़ा ज़्यादा होता है वहाँ पे आपको हमेश्या एक fixed speed AC ही लगाना चाहिए जैसे कि यह है, यह blue star का सब से heavy fixed speed dayton three star air conditioner है जिसके अंदर आपको 5310 5310 watt की cooling capacity मिलती है जो कि मेरे ख्याल से किसी भी AC के अंदर आपको इतनी अच्छी cooling capacity नहीं मिलती बहुत ही बहतरीन AC है 100% copper के साथ आता है इसका जो indoor unit है वो भी 100% copper के है और जो outdoor unit है वो भी 100% copper के साथ है indoor unit इसका बहुत बड़े size का है जिसके अंदर आपको काफी अच्छा air throw मिलता है और इसी के वेशे आपको इतनी अच्छी cooling capacity भी मिल देती है बड़े indoor होने का सबसे बड़ा फायदा है कि आपकी room की जो गर्मी होती है room के अंदर उसको काफी तेज काफी fast उसको कमरे को ठंडा कर देता है और इसका जो area जो cooling करने का होता है वो ज़्यादा बड़ा होता है क्योंकि इसका blur का size काफी बड़ा है उसके बाद इस AC के साथ आपको कुछ इस तरह का remote मिलता है जिसके उपर आपको सारे ही modes इसके अंदर usable जितने भी इसके सारे buttons यहीं पर मिल जाते है जहां पर आपको सबसे पहले मिलता है mode जहां पर आपको बहुत सारे modes मिल जाते हैं जैसे कि एक cooling mode जहां पर आपका star wall icon होता है उसके बाद मिल जाता है आपको dry mode उसके बाद मिल जाता है आपको fan mode जहां पर सिरफ fan चलता है और उसके बाद मिल जाता है आपको auto cooling mode जहां पर आपके कमरे को sense करते हुए cooling वगारा को adjust रखता है यहां पर आप temperature इसका set कर सकते हैं 24 डिगरी इसका जो है standard temperature है जो कि आपको रखना चाहिए जहां पर सबसे कम बिजली की खपत होती है आप इसको adjust करके minimum 16 डिगरी तक भी जा सकते हैं और maximum 30 डिगरी तक बाकि इसके अंदर timer वगारा का option है fan mode का है fan की speed आपने कम ज़्यादा करनी है auto करनी है तीन speed है main और एक auto total 4 speed है timer on off करना है तो यह सारी चीज़े swing आपने on off करनी है यह सारे के सारे जो control है वो आपको इस remote के उपर मिल जाते है उसके बाद 3 star rating के साथ आता है energy consumption की बात करें तो इस AC की total energy consumption है वो है 1080 unit 1600 घंटे के अंदर यह लगबग आपका मान के चलोगी 0.7-0.6 unit के करीब खाता है एक घंटे के अंदर तो कहने का मतलब इसकी जो energy consumption है वो भी काफी अच्छी है inverter इसी दो थोड़ा ही फरक है बट cooling capacity इसकी काफी अच्छी मिल जाती है आपको इसलिए आपको अगर आपका area थोड़ा ज़्यादा बड़ा है वहाँ पे अगर heat level काफी ज़्यादा है तब आपको इस AC को ही लगाना चाहिए इस AC के साथ अगर accessories की बात करें तो इस AC के साथ आपको 10 foot का copper का pipe भी साथ में मिलेगा remote control मिल जाता है बकी filter वगारा इसके अंदर लगे ही हुए dust filter वगारा जिनको आप असानी से निकाल के साव भी असानी से कर सकते हो service वगारा एक साल तक आपको free मिलेगी installation charges change होते रहते हैं अभी मेरे ख्याल से इसके उपर जो installation charges चल रहा है वो 1200 रुपे plus GST जो है अभी continue है और सबसे last में अगर हम बात करें इसके pricing की तो blue star ने इसका जो अभी price रखा हुआ है वो आपको मिल जाएगा है अभी यह best price के इंदर 38,790 रुपीज 38,790 रुपे का यह आपको AC मिल जाएगा इसका जो purchase link है वो भी मैंने नीचे description में दे दिया है अगर आपको AC अच्छा लगता है तो वहाँ से आप इसको purchase कर सकते हैं इससे हमारे चैनल की भी थोड़ी बहुत help हो जाती है दोबारा आपसे request है कि please हमारे चैनल को subscribe करना, share करना, अच्छा चेक्मेंट्स करना तो इसे क अच्छा प्रूश बहुत है अच्छा बच्छा बहुत है अच्छा बहुत है अच्छा जाओगा है अच्छा आपको